जैसे संगठन कैसे एक्टिव हो जा रहे हैं?
नहीं, हो नहीं जा रहे हैं, वो तो हमेशा से एक्टिव था। इतनी मेंबरशिप है लाखों की संख्या में कि ये एकदम से समझना कि प्रतिबंध लगते ही और सब भूमिगत हो जाएंगे तो ये संभव नहीं है। और निगाह उन पे रखनी है जो कि विध्वंसक गतिविधि करना चाहते हैं और PFI के बैन में के विरोध में कुछ हिंसा करना चाहते हैं और अभी भी ट्रेनिंग कैंप्स लगा रहे हैं और जो पहले गतिविधियां थी इलीगल उनको जारी रख रहे हैं। उनके ऊपर कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उन पर रिवार्ड्स भी डिक्लेयर हो रहे हैं। अभी एटीएस ने यूपी की दो पचास पचास हज़ार के इनामी पकड़े हैं और जो रिहाई मंच के अध्यक्ष हैं उनसे भी हलफनामा लिया गया है। तो कोशिश लगातार जारी है एनआईए की भी, सेंट्रल एजेंसीज़ की भी और जो विभिन्न स्टेट्स की एटीएस हैं उनकी भी, कि शीघ्र से शीघ्र इतनी ठोस कार्रवाई हो कि ज़्यादातर पदाधिकारी या तो सब भूमिगत रहें या अपना खामोश रहें।
क्या बोले?
यूपी में हमेशा से एक्टिव था। जो पिछली बार एनआरसी और उसके दंगे हुए थे सीएए के, उसमें मुख्य भूमिका PFI की थी। मैं तो Lucknow में कई बार तैनात रहा हूँ बतौर आईजी जोन। इतनी संगठनात्मक शक्ति नहीं है लोगों में कि इतने छोटे से समय में, अल्प अवधि में इतनी बड़ी संख्या में निकल कर आ जाएं और इतना हिंसक हो जाएं कि ओबी वैन्स फूंक दें, आगजनी करें। तो वो उसमें बिल्कुल क्लियर फुटप्रिंट था PFI का। यहाँ पर हुआ, मेरठ में हुआ, अन्य स्थानों पे हुआ, सहारनपुर में हुआ। तो तभी उसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने सख्ती की है, कानून बनाया है। तब से आप देख रहे हैं शांति है।
सिमी सामने आ सकता है।
आ सकता है, मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा। और सिमी यूपी में ही जन्म लिया था सिमी ने, बहराइच वगैरह इधर के जनपदों में, और सिमी के सदस्य बाद में चल के जो हैं वो PFI को ज्वाइन कर लिए और इस पे अब प्रतिबंध लग गया है। अब तो मैं देख रहा हूँ मुस्लिम्स भी उसको वेलकम कर रहे हैं, विभिन्न डिबेट्स में मैं देखता हूँ। तो अब ये कोई ना कोई संगठन नया खड़ा करेंगे या उन्हीं गतिविधियों को धीरे-धीरे अपना खामोशी से चलाते रहेंगे। तो हमें सदैव सतर्क दृष्टि रखे जाने की आवश्यकता है और कोई नया संगठन खड़ा हो तो उस पर भी कार्रवाई हो।
ऐसे संगठन को प्रतिबंध।
और क्यों हो रही है?
खाड़ी देशों से प्रतिबंध से फंडिंग होती है। इन्होंने सब वो डोनेशन के बॉक्सेस मस्जिदों में रख रखे हैं, बरेली मंडल में, कानपुर मंडल में बहुत बड़ी संख्या में। तो लोग बाग जैसे मंदिर में दान पेटी में डालते हैं, लोग उसमें डाल रहे हैं पैसा और उसी से कहने को ये चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चलाते हैं, पर वो सब ना करके ये इसी सब गतिविधि में इनका ये जो पैसा है लग रहा है। खाड़ी देशों से पैसा अभी भी आ रहा है और जका ज़कात के नाम पे निकलता है, वो उसका दुरुपयोग करते हैं और इन गतिविधियों में लिप्त रहते हैं, जिससे जो गरीब मुसलमान है उसको जो लाभ पहुंचना चाहिए वो ना पहुंचकर इन्हीं सब गतिविधियों में लगाया जा रहा है।
PFI के का काम चल रहा था, आ, सरकार की नीतियों की खामियां उजागर की जा रही थी, इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है?
मकसद यही है कि BJP government, Yogi government, Modi government ज़्यादा मजबूत ना होने पाएँ, जितनी अधिक से अधिक सीटें सभासदों की, नगर पालिकाओं की, नगर पंचायतों की, नगर निगमों की निकल सकें, उनको निकाला जाए, जिससे कि वो एक लड़ाई में बने रहें और एक मजबूत अपना पक्ष रख सकें। इस वजह से किया जा रहा है। दुष्प्रचार तो बहुत समय से जारी है, आप देख ही रहे हैं देश में कि तरह तरह का दुष्प्रचार होता रहता है सोशल मीडिया के माध्यम से, तो ये तो लगातार जारी रहेगा और इसको काउंटर भी करना पड़ेगा।
संगठन के प्रतिबंध से चूक माना जाए,
नहीं, ये खबर सब रहती है और धीरे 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 खबरें आ, आ जाती हैं। मुस्लिम्स में ही बीच में लोग हैं जो कि खबर दे देते हैं और बाकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ और जो इनकी जो कॉल्स होती हैं उनका जो इंटरसेप्शन होता है उनसे बहुत सी गतिविधियां पता चलती हैं। तो त्योहारों से पहले मेजर जो आ, कोई फेस्टिवल्स हैं, जुलूस हैं और आपके कुंभ मेला टाइप बड़े बड़े आयोजन हैं, धार्मिक आयोजन हैं, उनसे पहले बहुत से नंबर्स जो हैं वो वॉच पे रहते हैं और उनके माध्यम से पता चल पाता है कि क्या हरकतें इनकी है, क्या प्लानिंग चल रही है, कहाँ कोई गड़बड़ी करना चाहते हैं, जिससे कि व्यवस्था को मजबूत किया जा सके।
क्या ऐसे संगठन जाते हैं?
क्यों नहीं है, इनके ही संगठन के संबंध है भाई। जो विदेशी संगठन है, चाहे आईएसआईएस हो, चाहे आपका आईएसआई हो पाकिस्तान का, या जो भी हैं ये हिजबुल मुजाहिदीन है, कितने सारे संगठन हैं और कुछ सरदारों के जैसे सिख फॉर जस्टिस और सब हैं ऑर्गेनाइजेशंस जो प्रो खालिस्तान हैं, वो ऐसे ही संगठनों को पे हाथ रखते हैं, उनको थोड़ा बहुत पैसा देते हैं, उनको अपनी ओर मिलाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि वो एक वो हाइब्रिड जो कहलाता है कि हाइब्रिड टेररिज्म, कि लोकल लोगों से ही आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, जो जे एन के में थ्योरी चली, तो हाइब्रिड टेररिज्म उसको कराने की कोशिश करते हैं।
यूपी एटीएस ने प्रतिबंधित संगठन PFI के 211 ऐसे लोगों को चिन्हित किया था जो संगठन के प्रतिबंधित होने के बाद भी किसी न किसी रूप में काम कर रहे थे। बीते दिनों एटीएस की 30 से ज्यादा टीमों ने प्रदेश के कई शहरों में 50 से ज्यादा ठिकानों पर छापेमारी की, 70 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया। इसके साथ ही वाराणसी से परवेज अहमद और रईस अहमद दो लोग पकड़े गए जो PFI के एक्टिव मेंबर थे और अभी भी रेडिकलाइजेशन का काम कर रहे थे। इन पर पचास-पचास हजार रुपए का इनाम भी था। दोनों को जब पकड़ा गया तो पता चला कि परवेज और रईस बड़े पैमाने पर युवाओं का माइंड वॉश करके उनको संगठन से जोड़ने का काम कर रहे थे, कट्टरपंथी विचारधारा फैलाने का काम कर रहे थे। परवेज और रईस दोनों बीते सालों सीएए एनआरसी आंदोलन में भी सक्रिय थे और इस आंदोलन के दौरान उन्होंने असम, केरला, दिल्ली, पश्चिमी बंगाल समेत कई राज्यों में PFI के सक्रिय सदस्यों और लीडरों से मुलाकात की, सरकार के खिलाफ साजिश रचने का भी काम किया। फिलहाल दोनों को रिमांड पर लेकर पूछताछ की जा रही है, कई और खुलासे जल्द सामने आएंगे। यूपी एटीएस के हत्थे चढ़े पचास-पचास हजार रुपए के इनामी परवेज और रईस अहमद निकाय चुनाव में सरकार के खिलाफ वोटिंग की तैयारी कर रहे थे। दोनों से पूछताछ में यह सामने आया कि इसके लिए परवेज और रईस ने टेक्नोक्रेट सोशल मीडिया सेल बनाई थी। इस सेल से साढ़े तीन सौ से ज्यादा यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लोग जुड़े हुए थे। टेक्नोक्रेट सोशल मीडिया ग्रुप में सरकार की नीतियों और योजनाओं की जानकारी जुटाकर सर्वे कराया जाता था। कई मुस्लिम नेताओं को बैठाकर डिबेट कराई जाती थी। ये भी पता चला है कि उलेमा काउंसिल की मदद से धार्मिक उन्माद वाले वीडियो तैयार किए जाते थे। सारे सर्वे और योजनाओं को अपने हिसाब से मैनिपुलेट करके सोशल मीडिया पर एक आम राय बनाने की कोशिश की जाती थी। लोगों को भड़काया जाता था, बरगलाया जाता था। ऐसे तमाम वीडियो विभिन्न सोशल मीडिया के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में पोस्ट करके लोगों की विचारधारा को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही थी। Uttar Pradesh में PFI ने 11 साल पहले अपनी जड़ें जमाने की शुरुआत की थी। Lucknow के कुर्सी रोड पर 2012 में PFI ने अपना पहला सेंटर खोला और करीब 30 किलोमीटर दूर बाराबंकी तक अपनी गतिविधियों को संचालित करने लगे।
PFI के लोग मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों को बहलाते थे, फुसलाते थे और उनको संगठन से जोड़ने का काम करते थे। इसी बीच PFI ने Lucknow के ही बीकेटी के अचरामऊ गांव को अपना दूसरा सेंटर बनाया और वहां भी इसी तरह की गतिविधियों की शुरुआत की। साल 2018 में दिल्ली में इस्लाम को लेकर एक बड़ा अधिवेशन हुआ था, जिसमें सिर्फ Lucknow से PFI के लोग 40 बसों में भरकर गए थे। ये जानकारी जब खुफिया एजेंसियों को मिली तो उनके होश उड़ गए। 2018 में ही सेना की इंटेलिजेंस यूनिट ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को एक रिपोर्ट भेजी थी और अलर्ट किया था यूपी में PFI की बढ़ती हुई गतिविधियों को लेकर। उसी के बाद एटीएस और अन्य एजेंसियों ने PFI के लोगों को चिन्हित करना शुरू किया। PFI पर बैन लगने के बाद ही परवेज और रईस लगातार सक्रिय थे। वो PFI के ऐसे पदाधिकारियों से संपर्क करने की कोशिश कर रहे थे जो गिरफ्तारी के डर से भागे हुए थे। ऐसे लोगों से भी उनका संपर्क हो रहा था जिन्होंने संगठन छोड़ दिया था। नए लोगों को संगठन में भर्ती करने के लिए भी परवेज और रईस अभियान चला रहे थे। एटीएस को इस बात के पक्के सबूत मिले हैं कि परवेज और रईस PFI के प्रतिबंध के बाद एक नए नाम से संगठन को फिर से खड़ा करने की तैयारी कर रहे थे, ठीक उसी तरह से जैसे सिमी पर बैन के बाद एक नया संगठन अस्तित्व में आया था। एटीएस को पता चला है कि परवेज और रईस का एजेंडा था मुसलमानों को लेकर छोटी-छोटी घटनाएं एकत्र करना, उनको तोड़ मरोड़ कर गलत तरीके से लोगों के सामने पेश करना, जिससे मुसलमानों के प्रति एक सहानुभूति की लहर पैदा की जा सके। एटीएस को परवेज और रईस के पास से तमाम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स मिले हैं, जिनमें कई ऐसे वीडियो मिले हैं जो धार्मिक उन्माद फैलाने वाले हैं। अतीक और अशरफ की हत्या की वीडियो क्लिपिंग मिली है। इसके अलावा विदेशों में इस हत्याकांड को लेकर छपी हुई तमाम न्यूज़ की क्लिपिंग्स भी उन वीडियो में मिली हैं। एटीएस का दावा है कि PFI नए नाम से एक बार फिर से सर उठाने की कोशिश कर रहा है। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।